हेलो गाइस, लास्ट एपिसोड में हमने देखा था सब कुछ ठीक चल रहा था, पर तभी अचानक से वहाँ पर आइस रिवर वैली का चीफ बिंगहे आ जाता है और वो जियन पर हमला करना शुरू कर देता है। जियन की हालत अभी के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब थी, वो फाइट करने की हालत में नहीं था। पर जब बिंगहे उस पर हमला करता है तो जियन भी काउंटर अटैक करने के लिए एक फायर लोटस तैयार कर लेता है। बिंगहे का अटैक जियन के पास पहुंच जाता है। जियन फायर लोटस से उसका सामना करने वाला था, लेकिन तभी अचानक से उसके आसपास का स्पेस हिलने लगता है और अचानक से स्पेस में दरारें पड़ने लगती हैं। उन दरारों से दो लोग बाहर आते हैं जिन्होंने हरे रंग के कपड़े पहने हुए थे। वो दोनों अपना हाथ लहराते हैं और अचानक से ही बिंगे का अटैक नाकाम हो जाता है। तभी आसमान में एक आवाज़ गूंज उठती है, जो भी इंसान इस लड़के को हाथ लगाएगा, इसे चोट पहुंचाने की कोशिश करेगा, उसे मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगी। ये आवाज़ आसमान में गूंज गई थी। आवाज़ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट थी, बट आवाज़ में एक छुपी हुई धमकी थी जिसे सुनकर कोई भी डर सकता था। अचानक से इस आवाज़ को सुनकर जियन चौंक जाता है। वो इस आवाज़ को अच्छी तरह से पहचानता था। जियन कुछ भी भूल सकता था, मगर इस आवाज़ को नहीं भूल सकता था। अचानक से जियन के हाथ में मौजूद फायर लोटस गायब हो जाता है और जियन कांपते हुए कहता है, यूनर। जियन ने अभी ऐसी आवाज़ में कहा था जिसे सुनकर कोई भी कह देता कि जियन को अपने ही शब्दों पर यकीन नहीं हो रहा है। अचानक से जियन के सामने का स्पेस कांपने लगता है और वहाँ पर एक लड़की आ जाती है जिसने हरे रंग के कपड़े पहने हुए थे। उसकी बॉडी से एक पावरफुल ऑरा निकल रहा था जिसे फील कर कर कोई भी डर जाता। अचानक से आसमान में इस बदलाव से सभी लोग चौंक जाते हैं और आसमान में देखने लगते हैं। आसमान में जियन के सामने एक लड़की खड़ी हुई थी जिसने हरे रंग के कपड़े पहने हुए थे। लड़की बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी। उसके काले घने बाल उसकी कमर तक आ रहे थे, जिससे वो और ज़्यादा सुंदर लग रही थी। अचानक से आसमान में आए इन लोगों को देखकर बिंघे चौंक जाता है और उन्हें घूरने लगता है। इधर यूनर जल्दी से जियान के पास जाती है और उसका हाथ पकड़कर कहती है, जियान क्या तुम ठीक हो? जियान बिना कुछ सोचे समझे जल्दी से यूनर को गले लगा लेता है और सभी लोग उसे घूर कर देखने लगते हैं, खास करके उसके सामने खड़े दो आदमी। वो दोनों बूढ़े आदमी अच्छी तरह से जानते थे कि यूनर उनके सेक्ट की अगली लीडर बनने वाली थी। उसके पास उनके क्लैन की सबसे प्योर ब्लड लाइन थी। उसके चाहने वाले क्लैन में बहुत थे, मगर यूनर उनमें से किसी को भी अपने करीब आने नहीं देती थी। मगर इस लड़के ने उसे गले लगा लिया था, फिर भी यूनर कुछ नहीं कह रही थी। इससे वो दोनों समझ गए थे, ज़रूर इन दोनों के बीच कोई खिचड़ी पक रही है।
इस चीज़ से तो वो लोग भी हैरान थे, मगर वो यूनर से कुछ नहीं कहते हैं। उनमें से एक बूढ़ा आदमी जियन को घूरने लगता है और कुछ देर तक उसे घूरने के बाद वो हंसते हुए कहता है, मिस यूनर, लगता है आपने किसी सही इंसान को चुना है। जहाँ तक मुझे याद है, ये लड़का शायद जी क्लैन का वही जियन है। जी क्लैन का नाम सुनकर उसके साथ मौजूद दूसरा बूढ़ा आदमी भी चौंक जाता है और जियन को घूरने लगता है। थोड़ी देर बाद अचानक से वो कांपते हुए कहता है, जी क्लैन, यानी कि ये लड़का उसी आदमी का वंशज है। उसकी आवाज़ में एक अजीब सी हैरानी लग रही थी, जैसे कि वो किसी ऐसे राज को जानता हो जिसे अभी जियन खुद नहीं जानता था। वो आदमी सोचते हुए कहता है, भले ये लड़का उस आदमी का वंशज है, मगर अभी ये काफ़ी ज़्यादा वीक है। ऐसे में इसका और मिस यूनर का साथ आना बिल्कुल भी आसान नहीं होगा। ये सुनकर वो दूसरा बूढ़ा आदमी कहता है, मिस यूनर अपनी हदें जानती हैं, इसलिए हमें इस मैटर में कुछ नहीं कहना चाहिए। ये कहकर वो दोनों बस अपना सिर हिलाकर रह जाते हैं, जिसके बाद वो अपना सिर घुमाकर आसपास के लोगों को देखने लगते हैं। अचानक से लिटिल फेरी डॉक्टर और टियान हाओ भी जियन के पास आ जाते हैं। दोनों ही अभी काफ़ी ज़्यादा शौक थे। टियान हाओ थोड़े ठीक थे, मगर उन्हें भी यकीन नहीं हो रहा था कि जियन ने अपनी मदद के लिए इतने पावरफुल लोगों को बुला लिया है। टियान हाओ भी उनकी पावर नहीं देख पा रहे थे। उन्हें लग रहा था, उन्हें महसूस हो रहा था कि ये दोनों जो अभी उनके सामने खड़े हैं, ये दोनों बूढ़े आदमी कम से कम चार स्टार डाउजुन होंगे। इधर लिटिल फेरी डॉक्टर थोड़ी परेशान थी। वो अच्छी तरह से जियन को जानती थी। वो समझती थी कि जियन कभी भी किसी लड़के के इतने करीब नहीं आया था। वो सभी से बातें करता था, उसकी सभी से दोस्ती थी, वो सभी से अच्छी तरह से बिहेव करता था, मगर वो कभी किसी के सामने इमोशनल नहीं होता था। पर आज वो एक लड़की के सामने इमोशनल हो रहा था, जिससे लिटिल फेरी डॉक्टर समझ गई थी कि ये लड़की यूनर जियन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसकी आंखों में अभी थोड़ी जलन भी दिखाई पड़ रही थी, मगर वो इस मैटर पर कुछ नहीं कर सकती थी। जियन अब यूनर को छोड़ देता है। यूनर जियन की बाहों से अलग हो जाती है और वो जियन का हाथ पकड़कर कहती है, जियन, क्या इन लोगों ने तुम्हें चोट पहुंचाई है? यूनर की आंखों में अभी के लिए एक अजीब सी चमक दिखाई पड़ रही थी, जो देखकर कोई भी बता सकता था कि अभी वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है। जियन भी इस बात को समझता था, मगर वो ये भी जानता था कि यूनर अगर कोई भी एक्शन लेगी तो इससे यूनर पर ही मुसीबत आ सकती है, क्योंकि उसका क्लैन कभी भी उसे जियन को मदद करने के लिए अलाउ नहीं करता।
पिछले कुछ सालों के सफ़र में जियन काफ़ी ज़्यादा समझदार हो गया था। वो अब वो पुराना लड़का नहीं रहा था जो जोश जोश में आकर कोई भी फैसला ले लेता था। अब जियन हर फैसला सोच समझ कर लेता था। वो हर चीज़ को बारीकी से ऑब्जर्व करने के बाद कोई डिसीजन बनाता था। थोड़ी देर तक सोचने के बाद जियन कहता है, मुझे जिस इंसान ने चोट पहुंचाई थी वो पहले ही मर चुका है। ये लोग बस मेरे लिए मुसीबत खड़ी कर रहे थे, इससे ज़्यादा इन लोगों ने कुछ नहीं किया है। जियन ने यूनर को समझा तो दिया था, मगर यूनर भी इस मैटर को इतने आसानी से नहीं जाने देने वाली थी। वो जियन का हाथ पकड़े हुए कहती है, तुम आगे का मैटर मुझ पर छोड़ दो, मैं आगे का मैटर संभाल लूंगी। यूनर की बात सुनकर जियन चौंक जाता है, मगर वो बस इतना कहता है, ठीक है, पर जो भी करना संभल कर करना। ये कहकर जियन यूनर का हाथ छोड़ देता है। इधर यूनर पीछे मुड़ती है और बिंघे को घूरने लगती है। इधर यूनर को खुद को घूरता देख बिंघे यूनर से पूछता है, लड़की तुम कौन हो, कहाँ से आई हो? ये मैटर मेरे आइस रिवर वैली का है, इसलिए तुम्हें इससे दूर रहना चाहिए। ये सुनकर यूनर हंसने लगती है और कहती है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम आइस रिवर वैली का नाम लेकर मुझे धमकी दे सकते हो? तुम्हारे आइस रिवर वैली की औकात नहीं है मुझे धमकी देने की। ये सुनकर बिंगे को गुस्सा तो आता है, मगर वो भी वहाँ के मैटर को समझ रहा था। वो भी समझ रहा था कि अभी के लिए उनके दुश्मनों के पास चार डाउजन लेवल के वॉरियर हैं, ऐसे में उनका सामना करना उसके लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। इसलिए वो शांति से कहता है, लड़की अगर तुम्हें उस लड़की को लेकर जाना है तो तुम उसे अपने साथ ले जा सकती हो, मुझे बस इस पॉइजन लेडी से मतलब है। अगर तुम इस पॉइजन लेडी के मैटर में इंटरफेयर नहीं करोगी तो मेरा भी तुमसे कोई लेना देना नहीं होगा। उसकी बात सुनकर क्विंग हाई गुस्से में आ जाता है और वो बिंग से गुस्से में कहता है, वैली चीफ बिंग, आप जियन को ऐसे जाने नहीं दे सकते हो। ये सुनकर बिंग हे भी उसे जवाब देते हुए कहता है, मैं इस मैटर में अब और ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहता हूँ, मैंने पहले ही बहुत ज़्यादा नुकसान झेल लिया है, अब और ज़्यादा नुकसान झेलने की मेरी हिम्मत नहीं है। तुम्हें इस लड़के के साथ जो भी करना है करो, पर अब इस मैटर में मैं इन्वॉल्व नहीं हूँगा। मैं अब इस पॉइजन लेडी को लूँगा और यहाँ से चला जाऊँगा। ये बात सुनकर क्विंग हाई को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, मगर वो अभी के लिए कुछ नहीं करता है। मगर इससे पहले कि वो लोग आगे कुछ कहते, यूनर अचानक से कहती है, तुम दोनों बहस करना बंद करो, तुम दोनों के बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि मैं तुम्हें यहाँ से किसी को भी ले जाने नहीं दूंगी। चुपचाप जैसे आए हो वैसे चले जाओ, वरना इसका खामियाजा तुम्हें भुगतना होगा।
ये सुनकर बिंघे गुस्से में आ जाता है और गुस्से में यूनर से कहता है, लड़की लगता है तुम्हें बहुत ज़्यादा घमंड है, कोई बात नहीं, मैं आज के आज तुम्हारा सारा घमंड उतार दूँगा। उसकी बात सुनकर, उसकी बात सुनकर यूनर कहती है, तुम्हारे पास एक मिनट है, अगर तुम एक मिनट में यहाँ से चले गए तो बहुत अच्छा है, वरना तुम्हें लात मारकर भगाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। ये बात सुनकर बिंघे गुस्से में आ जाता है। वो यूनर को घूरते हुए कहता है, लड़की तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम इस मैटर से दूर रहो, वरना तुम्हें इसका खामियाजा भुगतना होगा। यूनर कहती है, अब बस तीस सेकंड बचे हैं। लेकिन बिंगे इतने आसानी से पीछे हटने वाला नहीं था। वो यूनर को घूरते हुए कहता है, ठीक है तो आज हम मुकाबला कर कर रहेंगे। ये कहकर वो क्विंग हाई से कहता है, क्विंग हाई तुम इन दोनों बूढ़े आदमी में से एक को संभालो, मैं दूसरे को संभालता हूँ और टियानशोंग तीसरे को संभाल लेगा। इसके बाद इस लड़के को पकड़ना हमारे लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। बिंगे की बात सुनकर क्विंग हाई भी हाँ में सिर हिलाता है, जिसके बाद वो एक आदमी से कहता है, गेंडा, तुम जाकर उस लड़के को पकड़ो, तब तक हम इन लोगों को संभालते हैं। क्विंग हाई का ऑर्डर सुनकर गेंडा और उसके साथ मौजूद बाकी के लोग परेशान हो जाते हैं। वो लोग जियान के आसपास मौजूद सभी डाउजन लेवल के वॉरियर से डर रहे थे, मगर वो क्विंग हाई के ऑर्डर को इग्नोर भी नहीं कर सकते थे, इसलिए डरते हुए सही लेकिन वो लोग जियान को पकड़ने जाने लगते हैं। इधर यूनर अपने साथ मौजूद दोनों बूढ़े आदमियों को ऑर्डर देती है, तुम जाकर उन लोगों को संभालो। ये सुनकर उनमें से एक आदमी क्विंग हाई से फाइट करने चला जाता है, वहीं दूसरा आदमी बिंगे से फाइट करने चला जाता है। इधर गेंडा अपने लोगों के साथ जियान को पकड़ने जाने लगता है। उन लोगों को अपनी तरफ बढ़ता देख जियान जल्दी से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है, मगर तभी जियान के सामने खड़ी यूनर अचानक से उसके शरीर से एक गोल्डन रंग की फ्लेम बाहर आने लगती है। उस अचानक से ही फ्लेम को देखकर जियान चौंक जाता है और कांपते हुए कहता है, ये तो एक हेवनली फ्लेम है। हेवनली फ्लेम के सामने आते ही जियान पहचान गया था कि ये एक हेवनली फ्लेम है, मगर जियान को ये समझ नहीं आया था कि ये कौन सी हेवनली फ्लेम है। मगर उस फ्लेम के आ जाने से जियान की ग्लेज फ्लेम तक कांपने लगी थी। इससे जियान इतना तो समझ गया था कि ये फ्लेम कम से कम ग्लेज फ्लेम से तो हाई रैंक की है। जियान सोचते हुए कहता है, टॉप टेन हेवनली फ्लेम में ऐसी सिर्फ दो फ्लेम हैं जो गोल्डन रंग की हैं, जिनमें से एक है नाइन गोल्ड एंसेस्ट्रल फ्लेम जो रैंक सेवन की फ्लेम है, और दूसरी है गोल्ड एम्परर हेवनली फ्लेम जो रैंक फोर पर है। यूनर के पास जो फ्लेम है वो फ्लेम इन दोनों में से ही कोई एक होनी चाहिए।
जीएन के पास जो हेवनली फ्लेम थी, वो दो हेवनली फ्लेम के मिलने से बनी हुई थी। ऐसे में वो भी जब यूनर की हेवनली फ्लेम के सामने कांप रही थी तो जीएन समझ गया था कि यूनर के पास जो हेवनली फ्लेम है, वो टॉप टेन हेवनली फ्लेम में से कोई एक होगी। और टॉप टेन हेवनली फ्लेम में ऐसी दो ही हेवनली फ्लेम थी जो गोल्डन रंग की थी। इसलिए जीएन ने ये अंदाज़ा लगाया था, मगर वो भी अभी ये कन्फर्मली नहीं कह सकता था कि असल में यूनर के पास कौन से हेवनली फ्लेम है। और अब इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है।